Hello my precious friend, welcome back to my channel which is Sanchita quick healthy and tasty. मैं हूं संचिता बेसरा और एक नई रेसिपी लेकर किचन में आ गई हूं। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही क्विक एंड सिंपल dhokla की रेसिपी, जो कि सभी बना सकते हैं। तो फिर चलिए बिल्कुल भी देरी ना करते हुए देख लेते हैं क्विक एंड सिंपल dhokla बनाने के लिए हम लोगों को क्या-क्या चाहिए। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि सभी के घर पे होता है। हमने यहाँ पे बेसन लिया है एक कटोरी, छान के ले लिया है हमने, और है सूजी, पानी, अदरक का पेस्ट, हरी मिर्च का paste, refined oil, unflavoured Eno, नमक, शक्कर और हल्दी पाउडर, जो कि आप सभी के घर पे होता ही है। तो सबसे पहले हम एक कटोरी ले लेते हैं जिसमें हम सारे चीज़ों को मिक्स करेंगे। सबसे पहले हम ले रहे हैं बेसन। बेसन को हमने पहले ही छान लिया था और इसमें हम देंगे सूजी। सूजी देने के बाद इसमें हम देंगे नमक और देंगे शक्कर। शक्कर थोड़ा ही दे रहे हैं और थोड़ा हम बाद में देंगे। और दे रहे हैं हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर देने के बाद अब हम देंगे हरी मिर्च का पेस्ट। मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्च को पेस्ट करके ले लिया था। और देंगे अदरक का पेस्ट। एक इंच अदरक का पेस्ट मैंने ले लिया था। और अब इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच रिफाइंड ऑयल देंगे। इन सारे चीज़ों को देने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। Dhokla बनाना बहुत ही सिंपल एंड इजी है, सभी बना सकते हैं और बहुत जल्द बन जाता है। ये रेसिपी देखने के बाद आप भी घर पे dhokla बनाइए और अगर आपको कोई भी दिक्कत आए dhokla बनाने में तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने बैटर को बना लिया है और ये देखिए बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है, इसको इसी तरह की होना चाहिए। अब इस बैटर को हम 15 टू 20 मिनट्स के लिए ढककर रेस्ट होने के लिए रख देंगे और 15 टू 20 मिनट्स के बाद आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। और यहाँ पे जिस बर्तन में हम लोग dhokla को बनाएंगे उसी बर्तन में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल यानी कि एक चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल दे के पूरे अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे।
बर्तन में रिफाइंड ऑयल को अच्छी तरह से लगा लिया है और 15 मिनट्स भी हो गया है। अब ढक्कन को खोल लेते हैं। चम्मच के मदद से एक बार चलाएंगे। एक बार चला लेने के बाद अब इसमें हम देंगे अनफ्लेवर इनो पाउडर। इनो पाउडर देने के बाद बहुत जल्दी जल्दी हाथ चलाना पड़ता है और यहाँ पे आप इनो पाउडर के बदले दही का भी यूज़ कर सकते हैं। इनो पाउडर देने के बाद जल्दी जल्दी हाथ चलाकर हम मिक्स कर लेंगे और ये देखिए बैटर फूल कर डबल हो रहा है। अब जिस बर्तन में हम dhokla को बनाएंगे उस बर्तन में डाल देते हैं। सारे बैटर को देने के बाद चम्मच के मदद से फैला लेंगे और बर्तन को दो बार टैप कर लेंगे, जिससे अंदर बबल्स नहीं रहेगा। और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिए थे। इस तरह के स्टैंड के ऊपर हम dhokla के बर्तन को रखेंगे और 20 टू 25 मिनट्स के लिए इसको पकने देंगे। ये पक रहा है तब तक मैं आप लोगों को तड़का दिखा देती हूँ। तड़का के लिए हमने यहाँ पे लिया है सरसों, हींग, शक्कर, नमक, रिफाइंड ऑयल, हरी मिर्च और करी पत्ता। 45 मिनट्स हो गया है। अब देख लेते हैं dhokla तैयार है या नहीं। और यहाँ पे मैंने dhokla को बर्तन से निकाल लिया है, यानी कि कढ़ाई से मैंने बाहर निकाल लिया है dhokla. ये देखिए साइड से dhokla छोड़ दिया है, यानी कि dhokla अच्छी तरह से पककर रेडी है। फिर भी हम चाकू के मदद से एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए चाकू एकदम क्लीन निकला है, यानी कि अंदर से भी dhokla अच्छी तरह से पक गया है। अब इसको हम एक थाली में निकाल लेंगे। चाकू के मदद से साइड को खरोंचते हुए dhokla को निकाल लेंगे। इसी तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते वक्त पास में जो घंटी है यानी कि नोटिफिकेशन बेल, उसको ऑन करके ऑल पे क्लिक कर दे, जिससे कि जब भी मैं कोई नई रेसिपी बनाऊंगी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और सबसे पहले आप मेरी नई रेसिपी को देख पाएंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया dhokla बनकर तैयार है। एकदम बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बना है dhokla. ये देखिए, मैं दबाकर आप लोगों को दिखाती हूँ, बहुत ज़्यादा गर्म है। आप भी घर पे dhokla बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइए आप लोगों का dhokla कैसा बना। तो फिर चलिए अब हम तैयार कर लेते हैं dhokla की तड़का। तड़का बनाने के लिए यहाँ पे एक हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है और कढ़ाई में अब हम दे रहे हैं रिफाइंड ऑयल। मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल दिया है। रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाने के बाद अब इसमें हम देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बीच से चीर लिया है और यहाँ पे मैंने छः से सात हरी मिर्च लिया है। आप हरी मिर्च कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। हरी मिर्च को थोड़ा चटकने देते हैं। हरी मिर्च चटक जाने के बाद अब इसमें हम देंगे हींग। हींग मैंने यहाँ पे दो पिंच लिया है। हींग देने के बाद अब इसमें हम देंगे राई, यानी कि सरसों। सरसों को भी अच्छी तरह से चटकने देते हैं। अब इसमें हम देंगे करी पत्ता। करी पत्ता को देने के बाद फिर से हम अच्छी तरह से चलाएंगे। करी पत्ता को थोड़ी देर चला लेने के बाद अब इसमें हम देंगे शक्कर। शक्कर देने से ये थोड़ा मीठा मीठा लगता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा शक्कर दिया है, आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं। और इसमें हम देंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि शक्कर चिपकेगा भी नहीं और अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा और इसका एक सीरा टाइप बनकर तैयार होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं पानी में उबाल आ गया है और थोड़ा सा इसको थिक बनाएंगे। ये देखिए थिक भी हो गया है, सीरा जैसा दिख रहा है। अब इसमें हम dhokla को डालेंगे। बहुत ही सावधानी से धीरे-धीरे करके dhokla को डालिए। सभी पहले dhokla को काटते हैं, लेकिन मैं dhokla को नहीं काटूंगी, ऐसे ही dhokla को मैं इसमें रख दूंगी इस सीरा के ऊपर। और इस समय गैस की फ्लेम को एकदम कम करके रखिए, नहीं तो ये तले में लग जाएगा। एक मिनट के लिए इसको हम ऐसे ही होने देंगे। एक मिनट के बाद इसको हम पलटेंगे।
और यहाँ पे इसको होते हुए एक मिनट हो गया है। अब इसको हम बहुत ही सावधानी से धीरे-धीरे करके पलटेंगे। अगर करछी के मदद से आप नहीं कर पा रहे हैं तो एक साइड आप करछी को पकड़े और एक साइड में हाथों के हाथों से धीरे-धीरे करके पलट दीजिए। पलट देने के बाद गैस को हम बंद कर देंगे और इस सीरा के अंदर ही थोड़ी देर छोड़ देंगे, यानी कि ठंडा होने के लिए रख देंगे। जितना सीरा बचा हुआ है यह सारा सोख लेगा। सोख लेने के बाद आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। आप इसका कलर देख सकते हैं, कितना प्यारा कलर आया है इसका, बहुत ही अच्छा दिख रहा है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। मैं आशा करूँगी आज का रेसिपी आप सभी को बहुत अच्छा लगा है। अब इसको हम चाकू के मदद से काट लेंगे। आप इसको काट कर भी दे सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह से देती हूँ, इसलिए मैंने आप लोगों को मैं जिस तरह से करती हूँ वैसे ही आप लोगों को मैंने दिखाया। Thank you so much friend मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए। और dhokla के साथ खाने के लिए मैंने चटनी भी बनाया है, उसका रेसिपी मेरे चैनल में है। इस वीडियो की एंड स्क्रीन या फिर आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूंगी, या फिर आप मेरे चैनल में जाके dhokla के लिए चटनी मैंने कैसे बनाया है वो वाला रेसिपी देख सकते हैं। इसी तरह की नई नई रेसिपी के साथ आप लोगों के साथ फिर जल्द ही मुलाकात होगी। तब तक आप मेरी बाकी वीडियो को यानी कि बाकी रेसिपी को ज़रूर देखें। Thank you.